नमस्कार कोई आपसे आके टकरा जाता है या कोई आपके हाथ को हिलाता है तो क्या होगा आपके हाथ में जो गिलास है जिसके अंदर जो कौफी है वो इदर उदर फैल जाएगी फिर कोई आपसे पूछे कि आपने ये क्या किया ये कौफी आपने क्यों फैला दी इसलिए कॉफी फैला दी आपका उत्तर गलत है क्यों? क्योंकि आपके गिलास में कॉफी थी इसलिए कॉफी फैल गए अगर चाय होती तो चाय फैलती जूस होता तो जूस फैलता मतलब हमारे गिलास में जो है वो ही फैलेगा और यही चीज हमारे जीवन पर लागू होती है हमारे जीवन रूपी गिलास के अंदर जो चीज है वो ही फैलती है जीवन बड़ा आनंद से चल रहा है तो हम एक आवरन ओडे हुए है हम एक चद्दर ओड रखी है जो हम दिखा रहे हैं दूसरों को कि हम ऐसे हैं परन्तु जब जीवन आपको जख जोरता है जब जीवन आपसे जोर से टकराता है जब जीवन आपको हिचकोले देता है तब आपके अंदर से क्या निकलता है तब आपके जीवन रूपी गिलास के अंदर से क्या निकलता है ये देखना जुरूरी है, क्या निकलता है? प्रेम निकलती है, क्रुना निकलती है, दया निकलती है, धन्यवाद निकलता है, सकारात्मक्ता निकलती है, या ग्रिणा निकलती है, द्वेश निकलता है, इर्शा निकलती है, जलन निकलती है, तोटन निकलती है, खतम कर देने क भावना निकलती है, ये चीज देखने वाली है, क्योंकि जिस प्रमात्मा ने जब हमें ये जीवन दिया, तो हमें एक खाली गिलास सौंपा, हमने उस गिलास में जो भरा, वो क्या भरा, वो ही चीज विकट प्रिस्थिति की समय हमारे काम आती है, हमारे सामने आती है, वो ही जब कोई आपसे टकराता है, तो आप जैसा वहवार करते हैं, मैंने दो तरह के वहवार बताएं, एक वहवार है जो सकारात्मक्ता की तरफ लेकर जा रहे हैं, तो जैसा हमने इस गिलास को भरा है, वो ही छलकेगा, तो क्यों ना आईए इस गिलास को हम भरें करुना से, दया स से, मानवता से, सहरदयता से, सकारात्मक्ता से, परेम से, ताकि जब भी जीवन हमें जख चोरे, जब भी हमारे साथ जीवन की टकर हो, जब भी हमें जीवन निचोडे, तोड़े, मरोडे, तब हम क्या करें? हमारे जीवन रूपी गिलास से जो चीज चलके वो ये चलके, प्रेम चलके, कवना चलके, सहर्द्यता चलके, मानवता चलके, दयालूता चलके, भाईचारा चलके, तो जीवन रूपी गिलास को हमें ऐसा भरना चाहिए, तो सोचिए कि आपके जीवन रूपी गिलास में क्या तन्यवा